Hello friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज के इस डेली करंट अफेयर शो में हम देखने वाले हैं 30 October 2019 के क्वेश्चन। तो प्लीज़ आप जो है इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो आप वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास ये शेयर भी करें ताकि और भी अधिक से लोग जुड़े और इस सीरीज़ का जो है फ़ायदा उठाए। और डेफिनेटली आपको फ़ायदा होगा क्योंकि इस तरीके का जो करंट अफेयर्स है जो है नहीं मिलेगा आपको पूरे यूट्यूब पे, ठीक है। तो प्लीज़ आप जो है इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो चलिए आज के क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम लोग। आज का पहला क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आपके सामने पहला क्वेश्चन है कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी किस देश की यात्रा पर गए हैं? सऊदी अरब, संयुक्त अरब अमीरात, बहरीन और कतर। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, सऊदी अरब गए हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है 2 दिन की यात्रा पर गए हैं सऊदी अरब। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो प्रधानमंत्री सऊदी अरब की एक दिन की यात्रा पर, एक दिन की सॉरी जो है 2 दिन नहीं, एक दिन की यात्रा पर गए हैं। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जो है एक दिन की सऊदी अरब की यात्रा पर रवाना हो गए। प्रधानमंत्री मोदी रियाद में 29 से 31 अक्टूबर के बीच होने वाले 3 दिवसीय कार्यक्रम फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव यानी FII में हिस्सा लेंगे। पीएम मोदी सऊदी अरब में रुपे कार्ड भी लॉन्च करेंगे। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो सऊदी अरब की राजधानी है रियाद और शासक है यहाँ के सलमान बिन अब्दुल अजीज अल सऊद और मुद्रा है यहाँ का सऊदी रियाल। और एक सऊदी रियाल में जो है 18 इंडियन रुपीस होता है, 18 इंडियन रुपीस होता है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि दूसरा क्वेश्चन है, सतर्कता जागरूकता सप्ताह का आयोजन केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा कब से कब तक किया जाएगा? पहला ऑप्शन है 1 नवंबर से 7 नवंबर तक, बी ऑप्शन है आपका 25 अक्टूबर से 31 अक्टूबर तक, सी ऑप्शन है 28 अक्टूबर से 2 नवंबर तक और लास्ट ऑप्शन आपका डी इनमें से कोई नहीं। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C होगा आपका 28 अक्टूबर से 2 नवंबर तक जो है सतर्कता जागरूकता सप्ताह का आयोजन किया जाएगा। और ये किसके द्वारा होता है? केंद्रीय सतर्कता आयोग द्वारा होता है। अब इसकी डिटेल्स की बात करते हैं तो सतर्कता जागरूकता सप्ताह का आयोजन केंद्रीय सतर्कता आयोग जो है 28 अक्टूबर से 2 नवंबर तक सतर्कता जागरूकता सप्ताह आयोजित कर रहा है और इसका उद्देश्य लोगों के सहयोग से सार्वजनिक जीवन में ईमानदारी और सत्यनिष्ठा को बढ़ावा देना है।
सतर्कता जागरूकता सप्ताह का विषय है कि निष्ठावान जीवन शैली रखा गया है। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना हुई थी 11 फरवरी 1964 को और केंद्रीय सतर्कता आयुक्त हैं शरद कुमार। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का तीसरा क्वेश्चन है। संयुक्त सेना अभ्यास शक्ति 2019 का आयोजन भारत और किस देश के बीच किया जाएगा? संयुक्त सेना अभ्यास शक्ति 2019 का आयोजन जो है भारत और किस देश के बीच किया जाएगा? पहला ऑप्शन है जापान, फ्रांस, अमेरिका और रूस। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, फ्रांस के बीच जो है, फ्रांस और भारत के बीच जो है संयुक्त सेना अभ्यास शक्ति 2019 का आयोजन किया जाएगा। ये फ्रांस और भारत के बीच, यानी ऑप्शन नंबर बी सही है। अब इसके रिजल्ट्स की बात करते हैं तो भारत फ्रांस संयुक्त अभ्यास शक्ति 31 अक्टूबर से शुरू होगा और भारत और फ्रांस के बीच संयुक्त अभ्यास शक्ति 2019 का आयोजन 31 अक्टूबर से 13 नवंबर तक राजस्थान स्थित महाजन फील्ड फायरिंग रेंज के विदेशी प्रशिक्षण केंद्र में होगा। और यह एक जो है द्विभाषिक अभ्यास है और इसका संचालन बारी बारी से भारत एवं फ्रांस में आयोजित किया जाता है। और इसका अभ्यास शक्ति श्रृंखला की शुरुआत वर्ष जो है 2011 में हुई थी, यानी कि ये जो आपका शक्ति श्रृंखला है इसकी शुरुआत जो हुई थी 2011 में। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो फ्रांस की राजधानी है पेरिस और राष्ट्रपति है इमैनुएल मैक्रोन और मुद्रा है यहाँ का यूरो। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का चौथा क्वेश्चन है। किस देश में राष्ट्रपति चुनाव में अल्बर्टो फर्नांडिस ने जीत दर्ज की है? किस देश के हैं राष्ट्रपति चुनाव में जो है उन्होंने अल्बर्टो फर्नांडिस ने जीत दर्ज की है? Uruguay, Brazil, Mexico, Argentina. तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, अर्जेंटीना के हैं और अर्जेंटीना में राष्ट्रपति चुनाव हुआ है, वहाँ पर अल्बर्टो फर्नांडिस ने जो है जीत दर्ज की है। यह है अर्जेंटीना के राष्ट्रपति। अब इसके रिजल्ट्स की बात करते हैं तो अर्जेंटीना में राष्ट्रपति चुनाव में अल्बर्टो फर्नांडिस की जीत हुई। अर्जेंटीना में राष्ट्रपति चुनाव के पहले चरण में वामपंथी उम्मीदवार अल्बर्टो फर्नांडिस ने जीत हासिल की है और ये वामपंथी उम्मीदवार हैं। इसके बाद मौजूदा राष्ट्रपति मारिसियो मैक्री का शासन भी समाप्त हो गया है। 60 वर्षीय फर्नांडिस कानून के प्रोफेसर हैं। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो अर्जेंटीना की राजधानी है ब्यूनस आयर्स और राष्ट्रपति हैं यहाँ के एल्बर्टो फर्नांडिस अब हो गए हैं, जो जीत दर्ज की है अल्बर्ट फर्नांडिस और मुद्रा यहाँ के अर्जेंटीना पेसो। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का पांचवा क्वेश्चन है। पांचवा क्वेश्चन आपके कि बेसिक देशों की जलवायु परिवर्तन पर मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित हुए? बेसिक देशों की जलवायु परिवर्तन पर मंत्री स्तरीय बैठक कहाँ आयोजित हुए? पहला ऑप्शन है दक्षिण अफ्रीका, भारत, ब्राजील, चीन। तो इस तरीके से इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर डी होगा, चीन इस क्वेश्चन का आंसर होगा। यानी बेसिक जो देशें हैं उनकी जलवायु परिवर्तन पर मंत्री स्तरीय बैठक जो है चीन में आयोजित हुई। अब इसके रिडल्स की बात करते हैं तो चीन में जलवायु परिवर्तन पर बैठक हुआ। चीन की राजधानी बीजिंग में बेसिक देशों के ब्राजील, ये ब्रिक्स देशों की ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, भारत और चीन के मंत्रियों की जलवायु परिवर्तन पर बैठक संपन्न हुई। ये आपका केंद्रीय पर्यावरण एवं वन मंत्री प्रकाश जावड़ेकर ने इस 2 दिवसीय बैठक में हिस्सा लिया। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो बेसिक यानी BASIC चार विकासशील देशों जिसमें है ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, भारत और चीन का पर्यावरण संबंधी मुद्दों पर एक वार्ता मंच है। बेसिक जो है क्या है आपका, चार विकासशील देशों ब्राजील, दक्षिण अफ्रीका, भारत और चीन का पर्यावरण संबंधित मुद्दों पर एक जो है वार्ता मंच है ये बेसिक। तो इसके बारे में ज़रूर आप याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का छठवां क्वेश्चन है, किसने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है? पहला ऑप्शन है दलवीर सिंह सुहाग, अशोक खेमका, डॉक्टर सुखवीर सिंह संधू और गिरीश चंद्र मुर्मू। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी है, डॉक्टर सुखवीर सिंह संधू जो है भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किए हैं। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C. अब इसके रिजल्ट्स की बात करते हैं तो डॉक्टर सुखवीर सिंह संधू ने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण किया है और डॉक्टर सुखवीर सिंह संधू ने भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण के अध्यक्ष के रूप में कार्यभार ग्रहण कर लिया है। और डॉक्टर संधू वर्ष यानी सुखवीर सिंह संधू वर्ष 1988 बैच के उत्तराखंड कैडर के IAS अधिकारी हैं। परीक्षा की बात करते हैं तो भारतीय राष्ट्रीय राजमार्ग प्राधिकरण NHAI की स्थापना हुई थी 1988 में और इसका मुख्यालय है नई दिल्ली। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का सातवां क्वेश्चन है, किस देश के फिल्म निर्देशक डेविड लिंच को फिल्म जगत में योगदान के लिए मानद ऑस्कर प्रदान किया गया है? पहला ऑप्शन है ब्रिटेन, अमेरिका, फ्रांस, कनाडा। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, अमेरिका के हैं। ये अमेरिका के निर्देशक डेविड लिंच को फिल्म जगत में योगदान के लिए मानद ऑस्कर पुरस्कार प्रदान किया गया है। ये है अमेरिका के।
जिनका नाम है डेविड लिंच। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो फिल्म निर्देशक डेविड लिंच को मिला मानद ऑस्कर पुरस्कार। अमेरिकी फिल्म निर्देशक डेविड लिंच को फिल्म जगत में उल्लेखनीय योगदान के लिए मानद ऑस्कर प्रदान किया गया है। ऑस्कर पुरस्कारों के 11वें समारोह में श्री लिंच को मानद ऑस्कर प्रदान किया गया। तो ये था ऑस्कर पुरस्कार का 11वां समारोह। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का आठवां क्वेश्चन है आपके सामने। आठवां क्वेश्चन आपके सामने कि किस टेनिस खिलाड़ी ने 10वीं बार बासेल ओपन खिताब जीता है? किस टेनिस खिलाड़ी ने 10वीं बार बासेल ओपन खिताब जीता है? Andy Murray, Novak जोकोविच, Roger Federer, Rafael Nadal. तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number C है, रोजर फेडरर जो है टेनिस खिलाड़ी है और इन्होंने 10वीं बार बासेल ओपन खिताब जीत लिया है। तो ये है इस क्वेश्चन का right answer option number C, Roger Federer. अब इनकी डिटेल्स की बात करते हैं तो रोजर फेडरर जो है ने 10वीं बार जीता बासेल ओपन खिताब। रोजर फेडरर ने अपने घरेलू मैदान पर ऑस्ट्रेलिया के एलेक्स डी मिनार को पराजित कर रिकॉर्ड 10वीं बार बासेल ओपन खिताब अपने नाम कर लिया है और यह उनके करियर का 103वां खिताब भी है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का 9 नंबर क्वेश्चन है। किस देश में 2020 T20 विश्व कप के लिए पहली बार क्वालिफाई किया है? किस देश ने 2020 में T20 विश्व कप के लिए पहली बार क्वालिफाई किया है? Papua New Guinea, Nepal, America, Afghanistan. तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, पहली बार ये शामिल होगा T20 में जो आपका 2020 में होना है। इसमें पहली बार जो है विश्व कप होगा T20 का 2020 में, जिसमें शामिल होगा पापुआ न्यू गिनी देश। ठीक है, अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो पापुआ न्यू गिनी ने किया T20 विश्व कप के लिए क्वालिफाई। पापुआ न्यू गिनी ने केन्या को हराकर इतिहास में पहली बार ICC T20 विश्व कप के लिए क्वालिफाई कर लिया है और T20 विश्व कप का आयोजन अगले वर्ष ऑस्ट्रेलिया में किया जाएगा। परीक्षा की दृष्टि से बात करते हैं तो पापुआ न्यू गिनी की राजधानी है पोर्ट मोरेस्बी, प्रधानमंत्री है यहाँ के जेम्स मारपे और मुद्रा है यहाँ का पापुआ न्यू गिनी कीना। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स। अब इस देश के बारे में आप थोड़ा सा ज़रूर जानकारी रखें क्योंकि नया देश है, आपको जो है पता होना चाहिए, आपके लिए नया है, ठीक है ना। तो ये नाम जो है पापुआ न्यू गिनी, इसके राजधानी है पोर्ट मोरेस्बी और प्रधानमंत्री है जेम्स मारपे, मुद्रा है पापुआ न्यू गिनी कीना। ठीक है, और जो T20 होना है ये आपका अगले साल होगा 2020 में, ऑस्ट्रेलिया में होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं जो कि आज का 10वां क्वेश्चन है और ये आपका अंतिम क्वेश्चन भी होगा आज का। किस गोल्फ खिलाड़ी ने कैरियर का 82वां US PGA tour खिताब जीता है?
किस गोल्फ खिलाड़ी ने अपने कैरियर का जो है 82वां US PGA tour खिताब जीता है? पहला ऑप्शन है जीव मिल्खा सिंह, ज्योति रंधावा, शिव चौरसिया, टाइगर वुड्स। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number D है, टाइगर वुड्स जो है गोल्फ खिलाड़ी है और इन्होंने अपने करियर का 82वां US PGA tour खिताब जीता है। तो ये इस प्रश्न का डिटेल आंसर यानी ऑप्शन नंबर डी सही है। अब इसके डिटेल्स की बात करते हैं तो टाइगर वुड्स ने विश्व रिकॉर्ड की बराबरी। गोल्फर टाइगर वुड्स ने जोड़ो चैंपियनशिप का खिताब जीतकर सैम स्नेड के 54 साल पुराने रिकॉर्ड की बराबरी की है और वुड्स के करियर का यह 82वां US PGA tour खिताब था। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास ये शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना है आप हमें कमेंट के माध्यम से अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन ज़रूर प्रेस करें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.